नमस्ते आप सभी को, स्वागत है हमारे चैनल jit ki pathshala पर। आज हम डिस्कस करेंगे 4.02 jonaki Age। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। Jonaki the mouthpiece of the A B U S S, that means Asamiya Bhasha Unnati Sadhani Sabha, played a significant role in literary and cultural regeneration of Assam. यानी कि जुनाकी जो था असमिया भाषा उन्नति साधनी सभा द्वारा प्रकाशित एक पत्रिका थी, जिसने असम के जो कल्चर यानी कि असमिया जो कल्चर था उसको और उसके जो लिटरेचर था उसको आगे बढ़ाने में बहुत मदद की। The cultural and literary renaissance started by Arunodaya reached its zenith in the pages of Jonaki. और असमिया कल्चर और लिटरेचर को बढ़ावा देने का काम जो कि अरुणोदय ने स्टार्ट किया था, वो बाद में जाके जुनाकी पत्रिका में जाके वो सक्सेसफुल हुआ और इसका शिखर तक वो पहुंचा। Chandra Kumar Agarwala was the first editor of Jonaki. और चंद्र कुमार अगरवाला जो थे जुनाकी पत्रिका के पहले संपादक थे। It successfully brought out new literary talents amongst the Assamese intelligentsia of that period. यानी कि जुनाकी मैगजीन के चलते उस समय जितने भी टैलेंटेड लोग थे, जिनमें जो हुनर था लिटरेचर का, उसको आगे आने का एक मौका मिला, क्योंकि उस समय के जो लोग थे उन लोगों ने जितना भी जो लिटरेचर के ऊपर में लिखा करते थे वो जुनाकी मैगजीन के तहत वो पब्लिश होने लगा। तो इस तरह से क्या हुआ, जो हिडन टैलेंट था लोगों में वो बाहर आने लगा। Chandra Kumar Agarwala, the editor of Jonaki, in the inaugural issue made it clear that the politics of the rulers was beyond the purview of Jonaki. और जुनाकी पत्रिका का जो पहला एडिशन था उसी में चंद्र कुमार अगरवाला ने यह साफ कर दिया था कि ये जो जुनाकी है वो पॉलिटिक्स से काफ़ी दूर में रहेगा। Consequently, Jonaki never dabbled in politics, but the articles and poems published in it reflected the nationalistic view of the authors. हालांकि जुनाकी कभी भी पॉलिटिक्स में शामिल नहीं हुआ, लेकिन इसमें प्रकाशित हुए आर्टिकल्स, पोएम वगैरह से साफ पता चलता था कि ऑथर्स देश प्रेमी थे। ऑथर्स जितना भी लिखा करते थे उसे झलकता था कि उनके हृदय में देश के प्रति प्यार जरूर था। One of the recurrent themes of Jonaki was the decline of indigenous commerce and industries of Assam after British annexation and about the regenerating economic self-dependence. और उस समय जुनाकी पत्रिका में जितने भी चीज़ें पब्लिश होती थी उसमें कुछ ऐसे टॉपिक थे जो कि रिपीटेड रहते थे, जिनमें मेंशन किया जाता था कि किस तरह ब्रिटिश आसाम में आने के बाद में आसाम का जो इंडस्ट्रियल सेक्टर था या फिर आसाम का बिजनेस सेक्टर जो था वो किस तरह से अफेक्ट हुआ, उस चीज़ को बार-बार लोगों तक पहुंचाने के लिए जुनाकी पत्रिका में पब्लिश किया जाता था। Kanaklal Barua and Kamalakanta Bhattacharya regularly wrote about the economic backwardness of Assam and made urgent appeal to ensure economic progress of Assam. Kanaklal Barua और कमलाकांता भट्टाचार्य अक्सर आसाम का बैकवर्डनेस के ऊपर में जुनाकी पत्रिका में लिखा करते थे, साथ ही लोगों को अपील भी करते थे कि आसाम को या फिर खुद को सेल्फ डिपेंडेंस बनाना चाहिए। Laxmikant Bezbarua's Mor Desh, Assam Sangeet, Bin Boragi etcetera and the writings of Ambikagiri Roy Chowdhury used to popularise nationalistic sentiments. Lakshminath Bezbaroa का मोर देश, आसाम संगीत, बिन बोरागी और अंबिकागिरी राय चौधरी द्वारा लिखे गए बहुत सारे ऐसे पोएम आर्टिकल्स थे जो कि लोगों में नेशनलिस्टिक व्यूज या फिर नेशनलिज्म, देशभक्ति जगा देती थी। Jonaki was successful in regenerating cultural and social consciousness in Assam. और जुनाकी ने आसाम में साहित्यिक और सामाजिक चेतनाएं जगाने में काफ़ी हद तक काम किया। तो इसी के साथ जुनाकी युग या फिर जुनाकी एज जो था यहीं पे समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ इस टॉपिक को आपने समझा होगा। Thank you very much and keep watching Jit ki Pathshala.